G20 Framework Working Group की चौतिय और अंतिम बैठक आज रायपूर 36 कड में सफलता पूर्वक संपन हुई दो दिवसी बैठक की सह अध्यक्षता चांदनी रेना सलाहकार वित्तमंत्राले भारत सरकार और सैम बैकेट मुख्य आर्थिक सलाहकार ब्रिटेन ने की बैठक में G20 सदस्य आमंत्री देशों और अंतरराश्ट्री संगठनों के लगभग 65 प्रतिनिधियों ने हिस्सा लिया इस वर्ष समुह ने सफलता पूर्वक दो G20 रिपोर्टें दी हैं मुख्य रूप से खार्दे और उर्जा असुरक्षा के व्यापक आर्थिक प्रभावों पर G20 रिपोर्ट और जलवायों परिवर्थन से उत्पन होने वाले व्यापक आर्थिक जोखिमों पर रिपोर्ट प्रस्तुत की गई बैठक में वैश्विक आर्थिक द्रिश्टिकों और अंतर राष्ट्रे संगठनों की प्रस्तुतियों के आधार पर गेहन विचार विमर्श हुआ And today I have been co-chairing with my Indian partner the FWG session for the G20. This brings to an end the work of India's presidency through this round of the G20 and we have had a fantastic discussion on the global risks that the world is facing and what the right policy prescriptions are to help ensure balanced, inclusive and sustainable growth. We have had the most fantastic and generous welcome here in Raipur and it's been great for this to be a celebration of the end of a very successful Indian presidency. We have had a framework working group meeting and there are many important issues that are discussed such as global economy outlook, climate finance, climate change and macroeconomic impact, food and energy insecurity के उपर भी चर्चा हुई और supply chain resilience पे भी चर्चा हुई. Overall movement forward था, एक understanding थी on issues and अब आगे इस पे काम होगा in the next presidency. भारतिय रिजर्व बैंक ने भी G20 चर्चाओं को अधिक समावेशी और मानव केंद्रित बनाने के लिए कई जन भागीदारी कारिक्रमों की मेजबानी की. इसमें आमजनता चात्रों और स्वयम साहता संगठोनों के साथ कई साजा कारिक्रम आयूजित किये गए थे. कर दो